Hello everyone, welcome back to the channel. आप लोग का स्वागत है। लास्ट लेक्चर में हमने देखा था कि रिटर्न डाउन से दो तीन मशीन खरीदी और कुछ बेच दी। याद करो स्ट्रेट लाइन में हमने ऐसे भी क्वेश्चन देखे थे कि हमने मशीन का वन थर्ड हिस्सा या वन फोर्थ हिस्सा बेच दिया, तो सेम रिटर्न डाउन में भी तो आ सकता है। तो दो ही क्वेश्चन आपके बुक में, एक वन थर्ड एक वन फोर्थ वाला। वन फोर्थ वाला में तो एक सिंपल सा क्वेश्चन है, एक मशीन खरीदी उसका वन फोर्थ हिस्सा बेच दिया। वन थर्ड वाला जो थोड़ा बड़ा है तो उसको देखते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर है, स्क्रीन पे आपके क्वेश्चन आ रहा होगा। बुक है आपके पास टी एस अग्रवाल की, तो दो हज़ार तेईस एडिशन का क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर है, आप वहाँ से भी देख सकते हैं। तो क्वेश्चन की अगर मैं बात करूँ, पहले हम समझते हैं क्वेश्चन क्या क्या बोला हुआ है। लिखा है Bharat store purchase on first July, first July two thousand twenty a machinery costing thirty. पहली मशीन खरीदी कितने रुपए की? तीस हज़ार की। फिर लिखा फर्दर परचेज ऑन जनवरी टू थाउजेंड ट्वेंटी वन, जनवरी इक्कीस में एक और मशीन खरीद ली, कितने की? ट्वेंटी थाउजेंड की। And additional on first October two thousand twenty one machine number third for कितने का? टेन थाउजेंड। यहाँ तो कोई परेशानी। फिर उसके बाद लिखा है on first April two thousand twenty two one third of the machinery installed on July, मतलब पहली वाले का one third, first April two thousand twenty two machine first का वन थर्ड हिस्सा हो गया बेकार, तो उसको आपने कितने में बेच दिया? तीन हज़ार रुपये में सोल्ड कर दिया। Depreciation लगाते हैं ten percent written down value method से, और थर्टी फर्स्ट मार्च को आपका साल खत्म होता है। क्वेश्चन आपको समझ आ गया होगा। ऐसे सेम क्वेश्चन हमने स्ट्रेट लाइन में पढ़ा है, पर अब हमें करना है रिटर्न डाउन से। तो जरा ध्यान से देखते हैं। पहले मैं अकाउंट बनाता हूँ, machinery account, date particular amount, date particular amount, ठीक है। ऊपर आप डालोगे date particular amount, date particular amount, एक पेज और बनेगा इसका। वही मशीनरी अकाउंट को हम आगे कंटिन्यू करेंगे। तो ज़रा देखते हैं, समझते हैं। देखो सबसे पहले आपने जुलाई दो हज़ार बीस में एक मशीन खरीदी थर्टी की, तो डेट डाल देंगे फर्स्ट जुलाई टू थाउजेंड ट्वेंटी। खरीदा तो to bank account, machine number first, पहली मशीन खरीदी है कितने की? थर्टी की। एंड होगा थर्टी फर्स्ट मार्च two thousand twenty one, और उससे पहले आपने जनवरी टू थाउजेंड ट्वेंटी वन में एक और खरीद ली है मशीन नंबर सेकंड ट्वेंटी थाउजेंड की, तो to bank account second machine twenty. कोई दिक्कत यहाँ तक? दो मशीन खरीदी, कोई दिक्कत? एंड पे Depreciation लगेगा, तो एंड पे लगाएंगे Depreciation. तो मेरे पास दो मशीन है, एक तो मशीन फर्स्ट पे लगेगा जो कि है थर्टी थाउजेंड का, तो थर्टी थाउजेंड का टेन परसेंट, बट आपने खरीदा है जुलाई तो सिर्फ नाइन मंथ्स का लगेगा, और अगर मैं सेकंड मशीन की बात करूँ तो वो है आपकी ट्वेंटी थाउजेंड की टेन परसेंट, बट ये आपने जनवरी में खरीदा तो जनवरी से मार्च सिर्फ कितने महीने का लगेगा, तीन महीने का। इसमें कोई परेशानी है तो बताओ। पहले पे नौ महीने और दूसरे पे तीन महीने का डैप, ठीक है। तो कैलकुलेट कर लेते जरा। तो थर्टी थाउजेंड का टेन परसेंट और नाइन, थर्टी थाउजेंड का टेन परसेंट और नाइन मंथ्स का, थर्टी थाउजेंड का टेन परसेंट नाइन मंथ्स का, टू टू फाइव जीरो आ गया पहले का डैप, ट्वेंटी थाउजेंड का टेन परसेंट और थ्री मंथ्स का, और दूसरे में पाँच सौ रुपये का डैप आ गया। ये पहले साल की आपकी अकाउंटिंग ख़त्म हो गई। फिफ्टी थाउजेंड घटा देंगे तो आपका बैलेंस आ जाएगा by balance C D, fifty thousand minus two two five zero minus five hundred, four seven two five zero. हमें अलग अलग मशीन की वैल्यू भी चाहिए तो मैं वो अलग अलग वैल्यू भी लिख देता हूँ, मशीन फर्स्ट और सेकंड। देखो पहली मशीन थी तीस हज़ार की, इतना डैप लग गया तो टू सेवन सेवन फाइव जीरो बच गया। दूसरी थी बीस हज़ार की, इतना डैप लग गया तो उन्नीस पाँच सौ वैल्यू बच गई। कोई दिक्कत? ये हमने इसलिए निकाला क्योंकि नेक्स्ट ईयर इस पर डैप लगाना है आपको। ये अगले साल का बैलेंस हो जाएगा first April two thousand twenty one to balance B D four seven two five zero. देखो दूसरे साल का जो एंड होगा वो इकतीस मार्च दो हज़ार बाईस को होगा। इससे पहले आपने अक्टूबर दो हज़ार इक्कीस में एक और मशीन खरीदी है, तो to bank account machine number third कितने की, टेन थाउजेंड की। कोई दिक्कत? एंड पे डैप लगाएंगे तो जो पहली मशीन पे डैप लगेगा इस वैल्यू पे लगेगा टू सेवन सेवन फाइव जीरो का टेन परसेंट रिटर्न डाउन वैल्यू है तो। दूसरी पे जो लगेगा इसका लगेगा उन्नीस पाँच सौ का टेन परसेंट वन नाइन फाइव जीरो। कोई दिक्कत? ठीक है। और जो थर्ड पे लगेगा वो टेन थाउजेंड का लगेगा, टेन थाउजेंड का टेन परसेंट, बट ये आपने अक्टूबर में खरीदा तो सिर्फ छः महीने का। यहाँ तक ठीक है। पहली मशीन पे पूरे साल का, दूसरे पे पूरे और तीसरे तीन छः महीने का। कोई डाउट है यहाँ तक? टोटल कर लेंगे। फिफ्टी सेवन टू फिफ्टी घटा देंगे तो बैलेंस आ जाएगा। Fifty seven two fifty minus two seven seven five minus one nine five zero minus पाँच सौ, तो वैल्यू आ गई फाइव टू जीरो टू फाइव। अलग अलग वैल्यू भी लिख देता हूँ मैं मशीन की, पहली, दूसरी और तीसरी। देखो पहली मशीन की ये वैल्यू थी और ये डैप लग गया, तो two seven seven five zero minus two seven seven five, तो पहले की वैल्यू बची टू फोर नाइन सेवन फाइव, दूसरे की उन्नीस पाँच सौ माइनस उन्नीस सौ पचास, वन सेवन फाइव फाइव जीरो। कोई दिक्कत? तीसरे की टेन, टेन में से फाइव हंड्रेड और नाइन थाउजेंड फाइव हंड्रेड। ये इंडिविजुअल तीनों मशीन की वैल्यू आ गई। ये दो साल का अकाउंट हो गया। यहाँ तक कोई दिक्कत है तो बताओ, क्लियर है यहाँ तक?
अब इसके बाद देखना ध्यान से नया, क्योंकि वन थर्ड बेच रहे हैं, 52025 बैलेंस है, टू बैलेंस बीडी, फर्स्ट अप्रैल 2012 का, 22 का। और फर्स्ट अप्रैल 2022 को ही हम देखो क्या कर रहे हैं, पहली वाली मशीन का वन थर्ड बेच रहे हैं। ध्यान से देखना, फर्स्ट अप्रैल को ही बेच रहे हैं तो Depreciation तो लगेगा नहीं। एक तो आएगा बाई बैंक जितने में आपने सेल किया है, तो सेल किया आपने 3000 में, और दूसरा प्रॉफिट लॉस। यहीं पे अप्रैल की जगह कोई और डेट होती तो Depreciation लगता। अब वर्किंग नोट देखना ध्यान से, हम पहली मशीन पूरी ना बेच के वन थर्ड बेच रहे हैं। देखो जब हम पूरी मशीन बेचते हैं तो पूरा पूरा, अ, वैल्यू लिखते हैं और डेप घटा देते हैं, पर यहाँ फिर हम वन थर्ड बेच रहे हैं तो वर्किंग नोट देखना जरा ध्यान से, और इसको थोड़ा ऐसे भी समझना, original cost of one third machine first. देखो मैं पहली मशीन थी 30,000 की, उसका वन थर्ड कितना होगा, 10,000। पहली साल में जो डैप लगा था, डैप ऑन 31 मार्च 2021। देखो आप अगर मैं दिखाऊं आपको पहले साल में डैप, तो पहली साल में पहली मशीन पे कितना डैप लगा है, 2250। ये पूरी मशीन पे लगा है, पर अगर आप वन थर्ड बेचो तो उसका वन थर्ड लेना पड़ेगा, तो इसका अगर मैं वन थर्ड करूं तो 750 आएगा। कितना आएगा, 750। तो देखो अगर आपको वन थर्ड वन फोर्थ बोला तब तो बहुत आसान है निकालना, डैप का वन थर्ड कर दो। लेकिन मान लो वन थर्ड ना लिख के ऐसा लिखा होता कि पहली मशीन में से 5000 का हिस्सा बेच दिया, तो देखो हम पहली मशीन का वन थर्ड हिस्सा बेच रहे हैं, तो पहली मशीन का वन थर्ड हुआ 10,000, और पहले साल जो डैप था वो 2250 था, उसका वन थर्ड किया तो 750 आ गया। तो one third one fourth one fifth आता तो बहुत सिंपल है वर्किंग नोट, डैप का भी वन थर्ड कर दो। लेकिन मान लो यहीं वन थर्ड ना लिख के वन फोर्थ ना लिख के सीधे लिखा होता कि पहली मशीन में से कुछ हिस्सा बेचे, उसकी वैल्यू दी होती, तो कुछ कोई दिक्कत नहीं है। देखो 10,000 की मशीन बेच रहे हैं, यही वैल्यू बेच रहे हैं ना, और पहले साल में पहली मशीन पे 9 महीने का डैप लगा था, तो इसका 10% और 9 महीने का निकाल लो, कैलकुलेट करोगे तो यही वैल्यू आएगी। तो आप ऐसे भी निकालोगे, तो जहाँ वन थर्ड वन फोर्थ आपको डायरेक्ट करना, इतनी मेहनत करने की जरूरत नहीं है, लेकिन जहाँ पे वन थर्ड वैल्यू ना लिख के सीधे एक वैल्यू दी होगी तो उस केस में आप ऐसे कैलकुलेट कर सकते हो। तो उसके बाद देखो कितना बचेगा, 9250। फिर दूसरी बार फिर से डैप लगा था, डैप ऑन 31 मार्च 2020, तो देखो इस पर अगर मैं निकालूंगा तो 925 आएगा, आएगा ना। अब देखो यहाँ डैप, डैप लगा था दूसरी बार, ये पहली मशीन का ये डैप है, इसका अगर मैं वन थर्ड करता हूँ तो वो इतना ही आएगा 925। तो अगर आपको वन थर्ड वन फोर्थ है तो आप डायरेक्ट Depreciation का वन थर्ड वन फोर्थ करोगे, कुछ मेहनत करने की जरूरत नहीं है, वरना आप ऐसे कैलकुलेट भी करोगे तो बात वही पड़ेगी। तो यहाँ आ गया 8325। इस वर्किंग नोट में कोई दिक्कत? शॉर्ट में समझते हैं, पहली मशीन का वन थर्ड बेचा तो 10,000, पहली साल का डैप का वन थर्ड करा, दूसरे साल का भी डैप का वन थर्ड कर दिया, तीसरे साल में तो कोई डैप लग नहीं रहा। सेल कितने में करा है मैंने इसको, तीन हज़ार में सेल किया था ना, सेल दिया था इसमें, वो तो पिछला क्वेश्चन था। तीन हज़ार में बे-, बेचा, फाइव थ्री टू फाइव का आपको क्या हो गया, लॉस हो गया। कोई दिक्कत तो बताओ, क्लियर है वर्किंग नोट? अब जरा ध्यान से देखना इसके बाद की बात। तो लॉस निकल गया तो by profit and loss account five three two five का लॉस निकल गया।
अगर प्रॉफिट होगा तो कहीं
प्रॉफिट होगा तो डेबिट साइड में इधर की साइड आ जाएगा, ठीक है। अब थर्टी फर्स्ट मार्च को हम एंड करेंगे और एंड पे डैप लगाते हैं। तो देखो पहली मशीन पूरी बेची नहीं है तो पहली मशीन पे भी लगेगा, दूसरी पे भी लगेगा और तीसरी पे भी लगेगा। दूसरी तीसरी का तो मैं सीधे बता दूंगा। दूसरी मशीन की वैल्यू बची थी वन सेवन फाइव फाइव जीरो, <coughs> वन सेवन फाइव फाइव जीरो, इसका टेन परसेंट, तो वन सेवन फाइव फाइव, कोई दिक्कत। और तीसरे की बची थी नाइन थाउजेंड फाइव हंड्रेड, तो इसका ten percent nine fifty. Straight line में क्या होता था, पहली मशीन जैसे थर्टी की है, वन थर्टी यानी दस हज़ार बेच दिया तो बीस हज़ार पे डैप लगा देते थे। पर क्या यहाँ बीस हज़ार पे लगाएंगे? नहीं ना, बीस हज़ार तो उसका ओरिजिनल कॉस्ट है। तो मुझे क्या चाहिए, रिटर्न डाउन वैल्यू चाहिए ना। तो बहुत सिंपल है, ज़्यादा मेहनत नहीं करनी। ये देखो अगली साल इस वैल्यू पे डैप लगता ना, पहली मशीन की वैल्यू जो है टू फोर नाइन सेवन फाइव है। कितनी वैल्यू पहली मशीन की जो वैल्यू यहाँ पे साइड में लिखता हूँ, पहली मशीन की जो रिटर्न डाउन वैल्यू है टू फोर नाइन सेवन फाइव है। इसी पे नेक्स्ट ईयर डैप लगता, लेकिन इसमें से मैंने कितना हिस्सा बेच दिया, वन थर्ड, वन थर्ड, वन थर्ड बेचा है। वो तो दस हज़ार उसकी कॉस्ट है, बेचा कितना, वन थर्ड हिस्सा बेचा। तो अगर मैंने वन थर्ड बेच दिया तो बचा कितना होगा, टू थर्ड। तो कुछ नहीं करना, इसका टू थर्ड निकाल दो, टू थर्ड ऑफ दिस, तो वन सिक्स सिक्स फाइव जीरो आ जाएगा। Two four nine seven five into two divide by three, हाँ वन सिक्स सिक्स फाइव जीरो आ गया। ठीक है, ये शॉर्टकट तरीका। लॉन्ग तरीका क्या करते हैं, तीस में से दस बेच दी तो बची कितनी है, बीस। बीस उसकी ओरिजिनल कॉस्ट है, दो साल डैप लगा है, पहले साल में नौ महीने का, दूसरे साल में पूरे साल का, उनको घटा के निकालना तो भी यही वैल्यू आएगी। पर हम इतना टाइम क्यों कंज्यूम करेंगे जब आपको पता है डायरेक्ट निकल सकता है। तो रिटर्न डाउन वैल्यू का सीधे टू थर्ड कर दो। अगर मान लो यहीं पे मैंने वन फोर्थ बेचा होता तो थ्री फोर्थ कर देता, वन हाफ बेचा होता तो वन, बाकी वन हाफ कर देता, ठीक है ना। तो यहाँ टाइम बचता है, वरना आप वैसे भी निकालोगे तो वही बात पड़ेगी। दस बेच दी, बीस बची है, बीस ओरिजिनल कॉस्ट है, दो साल का डैप घटाना, पहले साल में नौ महीने का, दूसरे साल में पूरे साल का, यही वैल्यू आएगी आपकी। तो रिटर्न डाउन वैल्यू आएगी वन सिक्स सिक्स फाइव जीरो, इसका टेन परसेंट depreciation लगेगा, सोलह पैंसठ। और बस इसी के साथ आपका क्वेश्चन की सारी समाप्ति हो गई और टोटल कर देंगे, आपका आंसर आ जाएगा। समझ गया, वन थर्ड या वन फोर्थ अगर बेचने को आएगा तो कैसे करना है आपको। यही यहाँ पे वन थर्ड की जगह वन फोर्थ होता तो जो काम आपने वन थर्ड के बिहाफ पे करा वो आप वन फोर्थ के बिहाफ पे कर देते, बाकी पूरा प्रोसेस सेम रहेगा। और आपके बुक में सिर्फ दो ही क्वेश्चन है, एक वन थर्ड वाला जो मैंने करा दिया और एक दूसरा वन फोर्थ वाला है, वो आप ट्राई करना हो जाएगा। और वो और छोटा है क्योंकि उसमें सिर्फ एक ही मशीन खरीदी गई है और उसका वन फोर्थ हिस्सा बेच दिया गया बाईस नंबर में।
ये आपका बैलेंस आ गया, खत्म क्वेश्चन। कोई दिक्कत है? एक छोटी चीज और बता दूं, फिर इसके बाद इसको नोट कर लेना। मैंने आपको बताया था कि हम अगर हम कोई एसेट्स खरीदते हैं तो खरीदते टाइम खर्चा करते हैं तो उसकी कॉस्ट में जोड़ देते हैं, जोड़ते हैं। लेकिन मान लो बेचते टाइम खर्चा हुआ तो सपोज करो मैं ये कैलकुलेटर बेच रहा हूँ, तो मैंने इस कैलकुलेटर को दो सौ रुपये का बेचा और जिसके थ्रू बिकवाया उसने बीस रुपये का कमीशन ले लिया मेरे से, तो मेरी जेब में कितना पैसा आया? वन एट्टी, क्योंकि दो सौ में से बीस तो मुझे उसे देना पड़ा, तो मैंने क्या करा उसको घटा दिया। तो अगर बेचते टाइम कभी कोई खर्चा दिया होगा तो आप उसको क्या करोगे, डिडक्ट कर दोगे। जैसे क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री में देखो दे रखा है, <coughs> देखो लास्ट लाइन है, सेल किया हमने थर्टी थाउजेंड फाइव हंड्रेड का और फाइव हंड्रेड का कमीशन पे करा है, दिख रहा ना। तो आप मानोगे कि आपने मशीन को थर्टी थाउजेंड में सेल किया, बस ये ट्रीट करना, वो फाइव हंड्रेड आपके किसी काम का नहीं। तो तीस हज़ार में सेल किया, तीस हज़ार में सेल करना, जो भी प्रॉफिट लॉस होगा वो निकलेगा, ठीक है। तो ये छोटी छोटी बातें ध्यान रखना। बाकी ये जो ऑनलाइन बच्चे हो आप स्क्रीनशॉट ले लो, ये पहला पेज वर्किंग नोट था, ये पहला पेज, ये दूसरा पेज, और बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है एग्जाम में आने वाले, और ये वर्किंग नोट है इसका। इसी के साथ मेरी तरफ से रिटर्न डाउन खत्म होता है। अब आपको क्वेश्चन करने कोई डाउट तो आप कमेंट करके पूछ सकते हो। बाकी फिर हम अगला प्रोविजन मेथड करेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए bye bye, have a nice day.